हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। मैंने आप लोगों के लिए एक पोस्ट डाली थी UP PGT से रिलेटेड, जो कि एजुकेशन की क्लास के लिए थी। आई होप आप लोगों ने देख ली होगी, अगर नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं। उसी से रिलेटेड मैं आपको अब बताने आई हूँ। आज से जो है मैं UP PGT education की बिल्कुल ऑनलाइन फ्री क्लास लूँगी और आप लोगों के लिए पूरा सिलेबस मैं आपको फ्री में कराऊंगी। और सिलेबस कराने के बीच में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वगैरह भी हम डिस्कस करेंगे और जब हमारा सिलेबस पूरा हो जाएगा तो प्रैक्टिस सेट भी आपके लिए आएगा, ठीक है। तो आप लोग बस मुझसे जुड़ जाइएगा और जो लोग सीरियसली पढ़ाई करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप ज़रूर जुड़िएगा। क्योंकि अगर मैं आपको बताऊं, देखिए मेरे पास रियलिटी ये है कि मेरे पास कोई भी ऐसी फैसिलिटी नहीं है कि मेरे पास जो है डिजिटल बोर्ड हो या फिर मैं बहुत ज़्यादा शो अप करके पढ़ाऊँ, ऐसा नहीं है। पर रियल में मैं आपको सीरियसली पूरा सिलेबस कराऊंगी पीडीएफ के थ्रू या फिर डायरेक्ट बुक से, मैं आपको ऐसे ही बता रही हूँ। लेकिन थ्योरी मैं आपको पूरी एक्सप्लेन करूँगी जिससे कि हर टॉपिक आपको समझ में आए और आप उसको क्लियरली पढ़ें। और डेली का डेली जो है, जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगी उससे रिलेटेड जो भी थ्योरी हम पढ़ेंगे उस थ्योरी से रिलेटेड कौन से क्वेश्चंस बनते हैं थ्योरी से, ठीक है, उन क्वेश्चंस को मैं अपनी पोस्ट में पोस्ट करूंगी और आप लोग जो है उन क्वेश्चंस के आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, जिससे आपका भी रिवीजन हो जाएगा और आपको क्वेश्चंस भी याद होते रहेंगे। तो बस इसीलिए मेरे साथ ज़रूर जुड़िएगा अगर आप चाहते हैं UP PGT की तैयारी बिल्कुल आपकी बेस्ट हो जाए। और बस आपको मेरा साथ देना है। लेकिन आज के वीडियो में हम लोग सिर्फ सिलेबस डिस्कस करेंगे कि इसका सिलेबस क्या है और वीडियो में हम क्या-क्या चीज़ें सीखने वाले हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट डे से मेरी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। तो आई होप आप लोग सपोर्ट करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे कि वीडियो जब आए तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और टाइम
तो हेलो फ्रेंड्स, जो PGT का जो सिलेबस है वो फोर यूनिट में जो है डिवाइड है। तो मैं आपको हर यूनिट में कौन-कौन सा सिलेबस है वो डिस्कस करती हूँ। तो चलिए बता देती हूँ आपको। सबसे पहला यूनिट हम बात करें वन की, तो आपके शिक्षा का अर्थ, औपचारिक शिक्षा, शिक्षा का उद्देश्य, प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा, और आपके माध्यमिक शिक्षा, भारत की उच्च शिक्षा की व्यवस्था, गांधी जी का जीवन दर्शन, टैगोर जी का शिक्षा दर्शन, श्री अरविंद का जीवन दर्शन, मदन मोहन मालवीय, स्वामी विवेकानंद, दूरदर्श शिक्षा, खुला विश्वविद्यालय, भारतीय शिक्षा का इतिहास एवं समस्याएं, और आपके स्वतंत्र भारत में शिक्षा का संवैधानिक स्वरूप, उच्च शिक्षा के लक्ष्य एवं उद्देश्य, और शैक्षिक अनुसंधान, शिक्षा संबंधी राष्ट्रीय महत्व की संस्थाएं, ये सारे आपके यूनिट वन में आते हैं। और सिलेबस के बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप जो है आपके पास खुद के पास भी कुछ बुक्स ऐसी होंगी जिनमें आपको ये टॉपिक्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो पहले आप वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। यूनिट टू में आप बात करें तो शिक्षा का दर्शन एवं समाजशास्त्र, दर्शन तथा शिक्षा के उद्देश्य, इसमें आपके आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, शैक्षिक समाजशास्त्र, सामाजिक स्त्रीकरण, सामाजिक परिवर्तन, धर्म एवं शिक्षा, ठीक है। यूनिट थ्री में आपके शिक्षा मनोविज्ञान आएगा, जिसमें आपके वृद्धि एवं विकास की धारणा आगे बताती हूँ। फिर है आपके सामाजिक विकास, सांवेगिक विकास, आपके बौद्धिक विकास, व्यक्तित्व एवं वैयक्तिक भिन्नताएं, व्यक्तित्व के सिद्धांत, व्यक्तित्व मापन की विधियां, सीखना, थायराइड, आपके थॉर्नडाइक और आपके पावलोव, स्किनर, कोहलर, हल और आपके अभिप्रेरणा, बुद्धि स्वरूप, बुद्धि का मापन, मानसिक स्वास्थ्य, चिंतन तर्क, समस्या समाधान और आपके प्रत्यय निर्माण, ठीक है। यूनिट फोर में आपके शिक्षा में मापन, मूल्यांकन, अवलोकन, परीक्षण, साक्षात्कार, वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता, मानक, शिक्षा में सांख्यिकी का महत्व, प्रदत्तों का विश्लेषण, मध्य मान की सार्थकता, केंद्रीय प्रवृत्ति के मापन, सांख्यिकीय माध्य और माध्यिका या मध्यांक, बहुलक, विचलन के माप के तरीके और आपका सह संबंध, ठीक है। ये सारी चीजें आपके जो है सिलेबस में ये सारे टॉपिक आते हैं पीजीटी के और ये आएंगे। और मैंने आपको भी बताया था कि जैसे कि इन सारे टॉपिक्स यानी कि पूरे सिलेबस के जितने भी टॉपिक मैंने आपके साथ अभी शेयर किए हैं, ये वन बाय वन मैं आप सबके लिए सिलेबस में पढ़ाऊंगी। एक एक टॉपिक को मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। बस आप लोग मेरे साथ जुड़ जाइएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। बोर्ड से तो नहीं मैं पढ़ा पाऊंगी क्योंकि देखिए अगर मैं बोर्ड में क्या होता है, बोर्ड से पढ़ाने की बोर्ड तो है मेरे पास, आ, लेकिन क्या है ना, बोर्ड में आप कुछ शॉर्ट में चीज़ें पढ़ा सकते हो, लेकिन आपको मुझे पूरी थ्योरी में अच्छे से एक्सप्लेन करना है जिससे कि आप एक एक चीज़ को समझ पाएँ। तो उसके लिए आप जो है मेरे साथ बुक से ही पढ़िएगा, तो मैं आपको बुक से अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगी, ठीक है। और फिर मैं आपको बताऊं, आपके पास खुद के पास भी अगर आपने बीएड बीटीसी कुछ भी किया हो तो उसकी जो आपकी बुक्स होंगी, ठीक है, तो उनमें आपकी एक साइकोलॉजी की मनोविज्ञान की बुक होगी, तो मनोविज्ञान की बुक में आपके आ, ये सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। एक आध टॉपिक हो सकता है जो ना हो, लेकिन ऑलमोस्ट आपको ये सारे आपके मनोविज्ञान की बुक में मिल जाएंगे। क्योंकि देखिए बीएड में भी फोर जो होते हैं आपके सिलेबस में फोर क्वेश्चंस जो होते हैं सब्जेक्ट, वो कंपलसरी होते हैं। दो आपका पहले जो मैंने किया था तब तो फोर कंपलसरी थे और दो आपके चॉइस के होते हैं, ठीक है। तो जो कंपलसरी होते हैं उन्हीं में आपका ये सिलेबस अगर हम बात करें तो शिक्षा का अर्थ ये वाले टॉपिक्स आपको बीएड बीटीसी की सारी बुक्स में मिल जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, अगर आपने बीटीसी बीएड नहीं किया है, ठीक है, तो आपने एमए तो किया ही होगा, है ना। एमए किए बिना तो आप पीजीटी दे नहीं सकते, तो आप अपनी खुद की एमए की बुक से भी अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। बाकी के बुक के बारे में हम discussion नेक्स्ट वीडियो में करते रहेंगे। I hope video अच्छा लगा होगा आप लोगों को, तो बस जुड़ जाइएगा। कल से इसकी क्लास हम पहले टॉपिक से स्टार्ट करेंगे, यूनिट वन शिक्षा का अर्थ, ठीक है। इसमें हम कौन कौन से टॉपिक जो है करेंगे वो मैं कल आपसे डिस्कस करूंगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करिएगा कौन कौन भाई जुड़ना चाह रहा है, और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए कल फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।